Hello everyone, welcome to our channel Everyday Life. आज की हमारी रोचक उपयोगी जानकारी है difference between Nigella seeds and Niger seeds. तो चलिए शुरू करते हैं। आज सबसे पहले ये Nigella Seeds, यहाँ आप देख सकते हैं इन छोटे-छोटे टुकड़े जैसे बीजों को। इनको हिंदी में कलौंजी कहा जाता है। कलौंजी का मूल स्थान दक्षिण पूर्वी यूरोप और दक्षिण पूर्वी एशिया माना जाता है। यह कलौंजी नाइजेला सैटिवा वैज्ञानिक नाम वाले पौधे के बीज हैं। इन बीजों का उपयोग स्वाद देने के लिए विभिन्न पकवानों में होता है। ब्रेड, बन और नान में भी ऊपरी तौर पर इनको लगाया जाता है। बंगाल के पांच फोड़न का यह अभिन्न हिस्सा होता है और वहीं पर इसका उपयोग बहुत सी सब्जियों और दालों को छौंकने में भी किया जाता है। और यह कलौंजी भारतीय अचारों के मसालों का अभिन्न हिस्सा है। आज दूसरा है ये निजर सीड्स, जो जीरे का लंबा और चपटा रूप है, जिसको राम तिल और कराले के नाम से भी जाना जाता है। ये गोइजोशिया एबिसिनिका नामक पौधे के बीज हैं। इन बीजों का सबसे अधिक उपयोग महाराष्ट्र, कर्नाटका इत्यादि प्रांतों में होता है। महाराष्ट्र की सूखी चटनी इसी से बनती है। इसका उपयोग गोडा मसाले में भी होता है। यह है कलौंजी या Nigella Seeds और यह है रामतिल या निजर सीड्स। अंग्रेजी में इन दोनों के नाम लगभग एक समान प्रतीत होते हैं, जो कई बार संशय या कंफ्यूजन पैदा करते हैं। वैसे ये दोनों दिखने में एक दूसरे से भिन्न हैं। इन दोनों का स्वाद एक दूसरे से बहुत भिन्न है। कलौंजी क्योंकि सौंफ का संबंधी है, इसलिए ये स्वाद में सौंफ जैसा लगता है, जबकि रामतिल का स्वाद हल्का सा सौंफ की तरह सुगंध वाला और तिल की तरह तेल युक्त और हल्का कड़वा लगता है। कलौंजी और रामतिल दोनों में अनेक औषधीय गुण हैं और इन दोनों से ही तेल भी निकाला जाता है और इन दोनों का उपयोग बहुत सारी आयुर्वेदिक और हर्बल दवाइयों में भी होता है। इस 100 ग्राम कलौंजी का मूल्य लगभग 50 रुपए है और यह रामतिल स्थानीय बाजारों को छोड़कर आपको ऑनलाइन स्टोर पर ही मिल पाएगा, जहां यह एक महंगा उत्पाद है। इस तरह के मसालों को आप सदैव अच्छे से बंद होने वाले डब्बे में रख नमी, गर्मी और रोशनी से दूर संभाल कर रखें। और हम आशा करते हैं आज की हमारी Nigella Seeds और Niger Seeds की यह झलक आपकी Everyday Life में ज़रूर उपयोगी रहेगी। Thanks for watching and keep enjoying our everyday life.